नमस्कार दोस्तों, Electrician Education चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम BSPHCL अर्थात बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड के Previous paper को सॉल्व करेंगे। दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके आगामी परीक्षा BSPHCL को ध्यान में रखकर हमने लगभग 20 वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाल रखी है। इन वीडियो में Electrician ट्रेड के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं जो अक्सर करके टेक्निकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आप एग्जाम देने से पहले एक बार हमारे चैनल Electrician Education पर जाकर एक बार उन सभी वीडियो को ज़रूर देख लें। मुझे पूरा उम्मीद है कि वे सभी वीडियो आपकी परीक्षा BSPHCL के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, स्टार्टर में नो वोल्ट कॉइल का प्रयोजन क्या है? जिसका राइट आंसर है चुंबकीय प्रयोजन के लिए। दोस्तों नो वोल्ट कॉइल एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है, इसका प्रयोग प्रायः स्टार्टर में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर के रोटर फ्रीक्वेंसी निम्नलिखित में से किसके बराबर होती हैं? जिसका राइट आंसर है रोटर फ्रीक्वेंसी बराबर स्टेटर फ्रीक्वेंसी गुणे स्लिप। अगला क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा की वाणिज्यिक इकाई क्या है? जिसका राइट आंसर है के डब्ल्यू एच। दोस्तों विद्युत ऊर्जा की खपत को मापने के लिए हम के डब्ल्यू एच अर्थात किलो वाट आवर का प्रयोग करते हैं। दोस्तों इसको व्यवहारिक रूप से बोलचाल की भाषा में इसको यूनिट भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निकल आयरन सेल किस प्रकार का सेल है? जिसका राइट आंसर है गीला व द्वितीयक सेल। अगला क्वेश्चन है, से सुरक्षा देने के लिए उपकरण को भूसंपर्कण अर्थात अर्थिंग की जरूरत है। जिसका राइट आंसर है बिजली के झटकों का खतरा से सुरक्षा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रेड टेस्टिंग जोन तापमान है? जिसका राइट आंसर है 260 डिग्री सेल्सियस।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके उपयोग से ट्रांसफार्मर में हिस्टेरिसिस हानि कम किया जा सकता है? जिसका राइट आंसर है कोर की पदार्थ। दोस्तों, हिस्टेरिसिस हानि को कम करने के लिए हम हाई रेजिस्टेंस की स्टील जैसे सिलिकॉन स्टील, एलॉय स्टील आदि का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज 6 पोल 3 फेज इंडक्शन मोटर का स्लिप 3% है, चुंबकीय क्षेत्रों के बीच तुलनात्मक गति क्या होगी? जिसका राइट आंसर है 970 आरपीएम। दोस्तों, इस क्वेश्चन को हल करने के लिए सबसे पहले हम सिंक्रोनस स्पीड निकालेंगे, जिसका फार्मूला होता है सिंक्रोनस स्पीड is equal to 120 गुणे एफ अपॉन पी। हमारा सिंक्रोनस स्पीड निकलेगा 1000 आरपीएम, जिसको 3% स्लिप दिया गया है, इसको घटा देंगे तो हमारा एग्जैक्ट आंसर आएगा 970 आरपीएम। अगला क्वेश्चन है, यदि इनलेट पाइप चोक हो तो क्या होगा? जिसका राइट आंसर है वॉश ड्रम में पानी नहीं भरेगा। दोस्तों, गीजर में एक 10 लीटर से 50 लीटर के बीच एक बेलनाकार जल उष्मक टंकी होती है। इस टंकी में एक प्रवेश द्वार और एक निकास द्वार होता है, जिसको इनलेट पाइप और आउटलेट पाइप कहते हैं। इनलेट पाइप के द्वारा हम गीजर के ड्रम में पानी भरते हैं और आउटलेट पाइप के द्वारा हम गीजर से गर्म पानी को निकालते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी सिंगल फेज मोटर में सबसे आम वाइंडिंग कौन सी होती है? जिसका राइट आंसर है कॉन्सेंट्रिक वाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, एपॉक्स रेंजी कंपाउंड को निम्नलिखित में से किस इंसुलेशन के केबल के द्वारा बेहतर समझा जाता है? जिसका राइट आंसर है पीवीसी इंसुलेशन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वाक्यांश नो वोल्ट कॉइल के साथ ऑफ और ऑन को दर्शाता है? जिसका राइट आंसर है मैग्नेटिक स्टार्टर। अगला क्वेश्चन है, यदि स्टार संयुक्त थ्री फेज परिपथ का फेज करंट 100 एम्पियर हो तो लाइन करंट क्या होगा? जिसका राइट आंसर है लाइन करंट फेज करंट के बराबर होगा, अर्थात 100 एम्पियर होगा।
अगला क्वेश्चन है, सप्लाई को काटने के लिए विचारणीय लीकेज पहलू क्या है? जब करंट लीक हो रहा होता है तब इंस्पेक्टर द्वारा उपभोक्ता को 48 घंटे के लिए नोट लिखित नोटिस देने के बाद ऐसा किया जाता है, जिसका राइट आंसर है लीकेज करंट एक बटे पाँच हजारवां भाग होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न और मध्य वोल्टेज लाइनों के लिए सर्विस लाइन सहित सड़क पर ओवरहेड लाइन पर तने गए कंडक्टर के अधिकतम ऊंचाई क्या होनी चाहिए? जिसका राइट आंसर है पाँच दशमलव चार आठ छः मीटर। अगला क्वेश्चन है, सिंगल फेज कनेक्शन के लिए कौन सी वोल्टेज लाइन 230 वोल्ट से अधिक नहीं होती है? जिसका राइट आंसर है निम्न तनाव। अगला क्वेश्चन है, चार पीएफ के दो संधारित्र अर्थात कैपेसिटर श्रेणी में जोड़े गए हैं, कुल संधारित्रता कैपेसिटेंस कितनी होगी? जिसका राइट आंसर है टू पिकोफैरेड। अगला क्वेश्चन है, सपाट छत वाली इमारत के शीर्ष और ओवरहेड लो या मीडियम वोल्टेज लाइन के बीच ऊर्ध्वाधर क्लियरेंस न्यूनतम कितनी होगी? जिसका राइट आंसर है 2.439 मीटर। अगला क्वेश्चन है, स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर में यदि दो रोटर बार खुला परिपथ वाली बन जाए तो रोटर कैसी चलेगी? जिसका राइट आंसर है शोर के साथ बहुत धीमी गति से चलेगी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा उपकरण लेयर लैकिंग शक्ति गुणक के लिए उत्तरदायी नहीं है? जिसका राइट आंसर है कैपेसिटर या संधारित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इमारत और ओवरहेड लो या मीडियम वोल्टेज लाइन के बीच क्षैतिज क्लियरेंस न्यूनतम कितना होना चाहिए? जिसका राइट आंसर है 1.219 मीटर। अगला क्वेश्चन है, यदि 30 ओम व 60 ओम के प्रतिरोध समानांतर में लगाए जाएं तो कुल प्रतिरोध कितना होगा? जिसका राइट आंसर है 20 ओम।
अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय कॉन्टैक्टर निम्नलिखित में से किससे प्रचालित होता है? जिसका राइट आंसर है कुंडली द्वारा प्रचालित होता है। अगला क्वेश्चन है, जीआई पाइप को अर्थ कनेक्शन क्यों जरूरी है? जिसका राइट आंसर है लीकेज वाले करंट को जमीन तक भेजने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित उपसाधनों में कौन सी पैनल बोर्ड में होती है? जिसका राइट आंसर है स्विच गियर होती है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी कुंडली का प्रतिरोध 15 ओम, प्रतिबाधा 25 ओम और प्रेरकीय प्रतिघात क्या होगा? जिसका राइट आंसर है 20 ओम होगा। अगला क्वेश्चन है, जब रिमोट ऑन व ऑफ उपयोग किया जाए तो रिमोट ऑफ बटन को मौजूद ऑफ बटन के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है? जिसका राइट आंसर है श्रेणी अर्थात सीरीज क्रम में। अगला क्वेश्चन है, वन एच पी पावर एक मीटर में कितने किलोग्राम पानी ऊपर उठाने के बराबर है? जिसका राइट आंसर है 4500 किलोग्राम पानी ऊपर उठाने के बराबर है। अगला क्वेश्चन है, ताप की व्यवहारिक इकाई क्या है? जिसका राइट आंसर है कैलोरी। अगला क्वेश्चन, ELCB को विशेष रूप से किन परिस्थितियों में सप्लाई को काटने के लिए उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है ग्राउंडिंग फॉल्ट के लिए। अगला क्वेश्चन है, ACSR कंडक्टर को निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके जोड़ा जा सकता है? जिसका राइट आंसर है कंप्रेशन स्लीव के द्वारा जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है, रीवाइंडिंग के बाद एक ट्रांसफार्मर वाइंडिंग ठीक दिखती है, लेकिन इंसुलेशन प्रतिरोध अपेक्षित मान से कम होता है, ऐसा निम्नलिखित में से किस कारण से होता है? जिसका राइट आंसर है वाइंडिंग में नमी हो जाने के कारण ऐसा होता है। अगला क्वेश्चन है, सर्विस लाइनों के लिए किसी खंभे का उपयोग अधिमान्य किया जाता है? जिसका राइट आंसर है आरसीसी के द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सुरक्षा में से किसे छोटे वितरण ट्रांसफार्मर में आमतौर पे प्रयोग नहीं किया जाता? जिसका राइट आंसर है ब्रुक्लोज रिले का प्रयोग नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रेरकीय परिपथ अर्थात इंडक्टिव सर्किट में प्रयोग किए गए वोल्टेज और प्रभावित करंट के बीच फेज डिफरेंस क्या होगा? जिसका राइट आंसर है करंट वोल्टेज से पीछे रहेगी। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्ड वाले किस प्रकार के ट्रांसफार्मर को कंप्यूटर, चिकित्सा उपकरण या लैब उपकरण जैसे संवेदनशील उपकरणों की पावर सप्लाई के लिए उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है आइसोलेटिक सेकेंडरी टाइप ट्रांसफार्मर। अगला क्वेश्चन है, जब इंडक्शन मोटर की सप्लाई ऑन की जाती है तो शुरू में उस रोटर में प्रेरित ईएमएफ क्या होगा? जिसका राइट आंसर है उस रोटर में प्रेरित ईएमएफ अधिकतम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंप ऑपरेटर प्रयोक्ता की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रदान करना बेहतर होगा? जिसका राइट आंसर है डबल अर्थिंग का प्रयोग। अगला क्वेश्चन है, किसी ट्रांसफार्मर की शीतलन क्यों जरूरी है? जिसका राइट आंसर है ताप को घटाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण किसी इंडक्शन मोटर में आंशिक स्लिप को दर्शाता है? जिसका राइट आंसर है S is equal to N S minus N R बटे एन एस। अगला क्वेश्चन है, टेन एच पी दो सौ पचास वोल्ट दृष्टिकारी मोटर अर्थात डीसी मोटर का पूरे फुल लोड करंट लगभग कितना होगा? जिसका राइट आंसर है तीस एम्पियर। अगला क्वेश्चन है, किसी इंडक्शन मोटर का रोटर क्यों तुल्यकालिक गति अर्थात सिंक्रोनस स्पीड पर नहीं चल सकता? जिसका राइट आंसर है क्योंकि फिर रोटर टार्क शून्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंचिंग ऑपरेशन को क्या दूसरा नाम दिया जा सकता है? जिसका राइट आंसर है जॉगिंग।
अगला क्वेश्चन है, फ्लक्स की एसआई इकाई क्या है? जिसका राइट आंसर है वेबर। अगला क्वेश्चन, किसी ट्रांसफार्मर के ब्रीदर के भीतर कौन सा रसायन होता है? जिसका राइट आंसर है सिलिका जेल। अगला क्वेश्चन है, वैद्युतिक मोटर द्वारा ऊर्जा का कौन सा रूप मिलता है? जिसका राइट आंसर है गतिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटर को कौन सी स्थिति से बचाने के लिए किसी स्टार्टर में थर्मल ओवरलोड रिले प्रदान किया जाता है? जिसका राइट आंसर है अतिरिक्त करंट से बचाव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संधारित्र अर्थात कैपेसिटर को किस रूप में जोड़े जाने से वह किसी एसी मोटर लोड का शक्ति गुणक पावर फैक्टर का मान बढ़ा देगा? जिसका राइट आंसर है मोटर के साथ समानांतर में जोड़ने से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विद्युत नियम के अनुसार सप्लायर को उपभोक्ता परिसर में पहुंचे योग्य स्थिर में एक अर्थ या अर्थ का न्यूट्रल कंडक्टर के अलावा प्रत्येक सेवा लाइन में प्रत्येक कंडक्टर से उपयुक्त प्रदान करना चाहिए। जिसका राइट आंसर है कटआउट प्रदान करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या निकल कैडमियम सेल का एक लाभ है? जिसका राइट आंसर है यह इलेक्ट्रोलाइट एसिड सेल नहीं होता। अगला क्वेश्चन है, किसी कैपेसिटर टाइप फैन मोटर में कॉइल की संख्या 16 हो तो प्रत्येक समूह में कॉइल की संख्या क्या होगी? जिसका राइट आंसर है कॉइल की संख्या 8 होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेड एसिड सेल को किस वोल्टेज के नीचे डिस्चार्ज नहीं किया जाना चाहिए? जिसका राइट आंसर है 1.8 वोल्ट के नीचे डिस्चार्ज नहीं करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, थ्री फेज डीओएल स्टार्टर में न्यूनतम कॉन्टैक्ट्स आवश्यकता क्या है? जिसका राइट आंसर है डीओएल स्टार्टर में कॉन्टैक्ट्स 4 होते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी उपकरण एसी पावर को डीसी पावर में बदलती है? जिसका राइट आंसर है रेक्टिफायर। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करती है? जिसका राइट आंसर है फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नियम के सिद्धांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक three phase slip ring induction motor में निम्नलिखित क्या होता है? जिसका राइट आंसर है वाउंड रोटर होता है। अगला क्वेश्चन है, मुख्य पैनल बोर्ड के सभी उपसाधक धातु अंश को प्रभावित रूप से जोड़ने के लिए किस वाइंडिंग का उपयोग किया जाता है? जिसका राइट आंसर है अर्थिंग वाइंडिंग। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल Electrician Education को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर रोज़ की पब्लिश होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में आप अपना व्हाट्सअप नंबर दें, हम आपको इस वीडियो की पीडीएफ के साथ-साथ आपको महत्वपूर्ण नोट्स और Previous paper से संबंधित सारी पीडीएफ प्रोवाइड कराएंगे। Thank you दोस्तों, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में।